Hi friends myself doctor Shashi Boricha आपका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको एक मेडिसिन एक्सप्लेन करूँगी जिसका नाम है Agnus castus. मैं आपको बताऊँगी कि क्लिनिकली आप कौन कौन से कंडीशन में इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं और कौन से डोज में आपको इस मेडिसिन को यूज़ करना चाहिए। लेकिन उससे पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले Agnus castus एक प्लांट किंगडम की मेडिसिन है और इसका स्फेयर ऑफ एक्शन है मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन। इसके अलावा ये रूमेटिक कंडीशंस के लिए भी यूज़ की जाती है। बोन्स और जॉइंट में इसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स हैं। अब मैं आपको बता देती हूँ कि क्लिनिकली कौन कौन सी कंडीशन में आप इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। तो Agnus castus एक तरीके के टॉनिक की तरह यूज़ किया जाता है। अगर आप मेंटली, फिजिकली, सेक्सुअली बहुत ज़्यादा एग्जॉस्टेड फील करते हैं तो आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। एग्नस मेडिसिन को डिप्रेशन जैसी कंप्लेन के लिए भी यूज़ किया जाता है। अगर आप बहुत ज़्यादा डिप्रेस फील करते हैं, आप साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर से सफ़र कर रहे हैं, आपको एनजाइटी डिसऑर्डर है, बहुत जल्दी आपको किसी भी चीज़ की टेंशन होने लग जाती है, आप चिंता करने लग जाते हैं, तो आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। Agnus castus medicine male sexuality के लिए बहुत ही यूज़फुल मेडिसिन है। अगर किसी मेल को कोई सेक्सुअल प्रॉब्लम रहती है तो वो इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। सेक्सुअल प्रॉब्लम जैसे कि हो सकता है कि मेल्स को इम्पोटेंसी की कंप्लेन हो, उन्हें इरेक्टाइल डिसफंक्शन हो, तो ऐसी कंडीशन के लिए मेल्स इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। इरेक्टाइल डिसफंक्शन एक कंडीशन है जिसमें इरेक्शन में प्रॉब्लम होती है। कई बार ऐसा देखा जाता है कि मेल्स को बिल्कुल इरेक्शन नहीं होता, या फिर अगर उन्हें इरेक्शन होता है तो वो इरेक्शन को मेंटेन नहीं कर पाते हैं और बहुत जल्दी इजैकुलेट कर जाते हैं, तो ऐसी कंडीशन में आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा इस मेडिसिन को प्री मैच्योर इजैकुलेशन जैसी कंप्लेंट के लिए भी यूज़ किया जाता है। अगर किसी मेल को बहुत ही जल्दी इजैकुलेशन हो जाता है, उनका जो सीमेन है वो बहुत जल्दी आउट हो जाता है, तो ऐसे मेल्स इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। इरेक्टाइल डिसफंक्शन होने का मेन रीज़न हो सकता है एडवांसिंग एज। कई बार ऐसा देखा जाता है कि जब मेल्स की एज बढ़ने लग जाती है तो उनके बॉडी में जो हार्मोन है, मेल हार्मोन जिसे टेस्टोस्टेरोन कहा जाता है, उसका सिक्रीशन कम होता है और कम सिक्रीशन के वजह से उनकी सेक्सुअलिटी में फ़र्क पड़ता है, उनकी सेक्सुअल एक्टिविटी कम होने लग जाती है, वो ज़्यादा टाइम तक इरेक्शन को मेंटेन नहीं कर पाते हैं। Agnus castus medicine stamina और एनर्जी को रिस्टोर करने के लिए यूज़ की जाती है। एक टॉनिक की तरह आप इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा कई बार ऐसा देखा जाता है कि मेल्स में स्पर्म काउंट कम हो सकते हैं, उनके बॉडी में लो स्पर्म काउंट की कंप्लेन हो सकती है, वो किसी भी रीज़न के वजह से हो सकती है। जैसे कि 35 के बाद मेल्स का जो स्पर्म क्वालिटी है या फिर मोटिलिटी है वो कम होने लग जाती है और स्पर्म के जो नंबर है वो भी कम होने लग जाते हैं और पर्सन को ओलिगोस्पर्मिया जैसी कंप्लेन हो सकती है या फिर एजोस्पर्मिया जैसी कंप्लेन हो सकती है।
Agnus castus medicine male body में टेस्टोस्टेरोन हार्मोन को इम्प्रूव करता है, उसका सिक्रीशन को बढ़ाता है, जिसके वजह से कोई भी बीमारी हो रही हो तो वो ठीक होने लग जाती है। Agnus castus medicine उन मेल्स के लिए बहुत ही यूज़फुल मेडिसिन है जिनको लैक ऑफ लिबिडो की कंप्लेन होती है, जिन्हें सेक्सुअल एक्टिविटी करने में बिल्कुल भी मन नहीं लगता या फिर थोड़ी सी एक्टिविटी के बाद वो थका हुआ फील करते हैं, मेंटली एग्जॉस्टेड फील करते हैं, तो ऐसे मेल्स इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। Agnus castus medicine उन मेल्स के लिए बहुत ही यूज़फुल मेडिसिन है जिन्होंने मैरिज से पहले कई बार सेक्सुअल एक्टिविटीज़ को परफॉर्म किया है और उनकी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी होती है, लेकिन आफ्टर मैरिज किसी भी रीज़न के वजह से उनकी सेक्सुअल परफॉर्मेंस डिक्लाइन होने लग जाती है, तो ऐसे मेल्स इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। Agnus castus medicine females के लिए भी काफ़ी यूज़फुल मेडिसिन है। अगर किसी फीमेल की बॉडी में फीमेल हार्मोन कम हो रहा है, एस्ट्रोजन हार्मोन की कमी हो रही है, तो ऐसी फीमेल इस मेडिसिन का यूज़ कर सकती है। अगर किसी फीमेल को हार्मोन डेफिशिएंसी के वजह से मेंसेस में कोई प्रॉब्लम होती है, अगर किसी फीमेल को मेंस्ट्रुअल डिसऑर्डर है, मेंसेस में इरेगुलरिटी है या फिर एक्सेसिव ब्लीडिंग होती है, तो ऐसी फीमेल इस मेडिसिन का यूज़ कर सकती है। Agnus castus उन फीमेल्स के लिए बहुत ही यूज़फुल मेडिसिन है जिन्हें प्रेगनेंसी के टाइम या फिर प्रेगनेंसी के बाद मिल्क का इजैक्यूलेशन अच्छे से नहीं होता है, मिल्क अच्छे से इजेक्ट नहीं होता है या फिर मिल्क बहुत ही कम अमाउंट में प्रोड्यूस होता है, तो ऐसी फीमेल इस मेडिसिन का यूज़ कर सकती है। Agnus castus joint से रिलेटेड कंप्लेंट्स के लिए भी यूज़ की जाती है। अगर किसी पर्सन को आर्थराइटिस की कंप्लेन है या फिर उन्हें कोई भी रूमेटिक कंप्लेन है, उन्हें जॉइंट्स में स्वेलिंग होती है, पेन होती है, चलने फिरने में दर्द होता है, तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। Agnus castus medicine को आप 30 पोटेंसी में यूज़ कर सकते हैं। अगर आप इस मेडिसिन को 30 पोटेंसी में यूज़ करते हैं तो आपको फोर फोर ड्रॉप दिन में दो बार डायरेक्ट अपने टंग के ऊपर इस मेडिसिन को यूज़ करना होगा। सो फ्रेंड्स, ये था Agnus castus. मैंने आपको इसके क्लिनिकल यूज़ बताया कि आप कौन-कौन सी बीमारियों में इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा आपको कौन से डोज में इस मेडिसिन को यूज़ करना चाहिए। तो अगर आप किसी भी कंडीशन के लिए मुझसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो आप मुझे मेरे व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूँगी। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो आप इसको प्लीज़ लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.